G502 जो 2016 में था उसी का अप्डेटिट वर्जन है G502 Hero और Logitech वालों ने इसके हाड़वेर में क्या क्या चेंजिस लाए और इसमें जो Hero Sensor है वो क्या है इन सब के सवालों का जवाब मैं दूँगा आपको इस वीडियो में आज से कुछ साल पहले बैक इन 2016 एक माउस रिलीज होगा जिसका नाम था G502 और इसको कंसीडर किया जाता था एस लेजंडरी माउस अगर आप किसी भी किसी भी गेमर को पूछोगे तो उसकी टॉप 10 अगर उसकी कोई टॉप 10 लिस्ट होगे ना तो उसमें जरूर यह होगा तो गाइस अभी आप लोग मेरे हाथ में देख रहेंगे Logitech का G502 Hero यप यह वही है बटी अपडेट वर्दने 2016 वाले का तो गाइस Logitech G502 का जो डिजाइन था माउस ग्रिप का वो बहुत ही perfect था इवन इसको बहुत बड़े-बड़े streamers ने use किया हुआ है जिन मेंसे एक Ninja भी है Ninja ने इसको बहुत लंबे समय तक यूश किया और आपने मुझे भी देखा होगा कि मैं भी यह माउस को आपने पिछली वीडियो में बहुत बार यूश कर चुका और अभी यूश कर रहा हूँ तो आपको पता होगा कि कोई भी गेमर जो पीसी गेम्स बगएरा खेलता है उसके लिए माउस उसका जो माउस होता है उसके बहुत इंपोर्टेंट होता एम करने के लिए और जो इसका ग्रीप होना चाहिए वो एकदम पर्फेक्ट होना चाहिए डिजाइन जो पर्फेक्ट था बट स्ट्रिल लॉजिटेक वालों ने इसके हाडवेर में और क्या-क्या चेंजिस किये वो हम लोग अभी जान लेते है सो गाइज इस माउस के लिए लॉजिटेक का खुद का सेंसर यॉप आम टॉकिंग अबाट दा इरो सेंसर जो कि इसमें इंक्लूडीड है यह हमें अलाव करता है आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इतना जादा डीपे में कौन खेलेगा यह बट इसका जो सेंसर वो इतना स्मूथ है इतना मखान है कि जो वाइट सर्फेस होते हैं उन पी अच्छे से एकदम मखन की तरह एकदम रिस्पोंस देता है मैं इसको एकदम अच् जो ढोग के जो अघ रहते हैं जो मैं अरभ है कि यो चॹसी इन आहिक इसको आफ़ शुन भूंत कर दो थो मेर आंबे ठांसफर कर दो तो फिर आपको क्वीक रिस्पोंस होता है वह मिल जाता है तो मैं भी फिर क्या गरता हूं मैं अपने 502 में एड़ करके रखता हूं जोनों बटन्स पर युकि फिर मिलको कोई क्रिस्पॉंस मिलता है और मैं हैडशोट मार पाता हूं लोगों को और मुमिंट मेरी अच्छी रहती है हेडशोट में इसलिए मार पाता हूं क्योंकि इसका सेंजर बहुत अच्छा है बहुत मज़ा आता है यूज करने में इसके अंदर एक बटन है जो की डीपाइशिफ्ट बटन है इसमें क्या होता है अगर जैसे आप लोगों को ने अपने डीपाइश सेट कर रखी है साथ सो आपको अचानक से स्नाइपिंग करने का शोग हो गया और आपकी अगन पर एड्डोट लगाऊ है तो आप लोग डीपाइशिफ्ट करोगे और वह आपकी जो डीपाइशिफ्ट कर देगा जिस जितनी भी वैल्यू पर आप उसको रखना चाहते हो लैक अगर मैंने अपने अपनेंट आगे और मज़े स्नाइप करना उसको एड्डोट से लॉंग रेंज में तो मैं डीपाइशिफ्ट का बटन यूज करके लाइक एसे एकडम धिरी चार सो चार सो तुम समझ रहे हो चार सो डीपी कितना ऐसे धिरी चलेगा तो एक्यूरेस्टी एकम एपिक हो तरीका खिलने का सबका अपना अपना सेट होता है तो मेरी लिए तो बिना एड़ एड़ के लाइक खेल लेता हुआ है तो अगर कस्टमाइबल फीचर में अगर आज भी ना हुआ तो कैसा मजाएगा राइट सो लॉजिटेक की जी हब सौफवेर जो कि हैसका सौफवेर अगर बटन दबाओगे ना तो यह देखो लेख रहे हो तो आपको यह सब भी मिल जाता है लोगिटेक की जी हब के सौफवेर में यह देखो अबस्ते हैं एक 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 और फीचर है गाइस कभी आप लोग टेक्समेसिज पढ़ रहे हो और दिस्कोड पे या फिर रेडिट प इसको एसे कट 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 करना होता है इसमें क्या है ना अगर यह बटन दबाओगे ना तो यह देखो देखो भाई आप इतना इतना जादा स्क्रोल कर लोगे लेक इन्फिनाइट मला मजाग कर रहा हूं मैं बट हाँ बहुत जादा दूर तक पहुचा सकता है पेज 1 से 100 तो लोजिटेक का जी 502 था उसका जो वायर था इसके जैसा नहीं था जो इस वाले का वायर एना यह एक दम पेटर है एक दम बोपी है यह दिख रहे हो और मेरे को यह पसंद भी आया क्या होता है जो माउस होता है उसकी जो वायर जोती है ना वही सबसे पहले खराब होती है जो आपके लाइक ड्रॉर वागरा फ़स जाए बहुत सारे लोगों का वगाँ आपके माउस की वायर इकट जाती है चुहें अगरा काड़ दे वायर माउस ने काड़ दी हद दो गई इसकी निकटेगी इसकी पहुत मसते है इसकी क्वालिटी अची है जितने भी यह यह जि लग देखने को मिलेगा कि इतना जादा इफिसेंट है कितना जादा इसका लाइक चुप बैटरी वैकड़ पहुगा और क्या एडवांटेजिस आ है इसके लाइक बैटरी वैकप कि यह वो घू न को देखने को बिल सकता है इन फूचर तो लॉकी एक करता i कुपलेशने प review लेकर मिलते हैं और ये शाइन बहुत मस्त लग रहा है और ये शाइन बहुत मस्त लग रहा है थाइस let's go and I'll see you guys in the next video take care bye